तो इस वक्त Electoral Bond सबसे ज़्यादा चर्चा में है। जब से वो लिस्ट साझा हुई है उसके बाद से तमाम प्रकार की इससे जुड़ी खबरें लगातार आ रही हैं कि किसने कितना चंदा दिया, करोड़ों में चंदा दिया है, हज़ार करोड़ के करीब चंदा दिया गया है, किसी ने किसी ने एक लाख चंदा दिया, किसी ने एक करोड़ चंदा दिया। लेकिन सबसे बड़ी बात मुझे जो इसमें नज़र आई आज जब मैं लिस्ट देख रहा था तो उसमें कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत कम चंदा दिया है। बहुत कम कितना हो सकता था, वो था एक हज़ार रुपये, क्योंकि Electoral Bond जो सबसे उसके जो न्यूनतम जो संख्या थी जो आप खरीद सकते हैं वो एक हज़ार रुपये थी। तो एक हज़ार रुपया चंदा किसने दिया? क्या वो किसी पर्टिकुलर किसी शख्स ने चंदा दिया है, किसी कंपनी ने चंदा दिया? ये मैं आपको बता दूं। तो इसमें जो अभी तक जो लिस्ट में देख रहा था तो इसमें कंपनियां ही हैं, लिमिटेड कंपनियां हैं, तो उन्होंने एक हज़ार रुपये, कई कंपनी ऐसी जिन्होंने एक हज़ार का चंदा दिया है। लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात यह या सबसे खास बात यह है कि एक ऐसी कंपनी है, रायपुर की वो कंपनी है, जिन्होंने एक ही बॉन्ड खरीदा, वो भी एक हज़ार रुपये का। अब वो चंदा एक हज़ार रुपये का किसको दिया ये इस लिस्ट में फ़िलहाल नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखा दूं ये कंपनी का नाम, अगर लिस्ट आप देखेंगे तो ये रायपुर की कंपनी है, रायपुर बॉटलिंग कंपनी है। 16 अप्रैल 2019 को इन्होंने एक हज़ार रुपये का चंदा दिया। इसके अलावा देखिए इनका कहीं और नाम नहीं है, इन्होंने कोई और बाकी चंदा नहीं दिया है, इन्होंने इकलौता चंदा दिया एक हज़ार रुपये का। ये लिस्ट में अगर आप मैं आपको दिखाऊं तो जूम करके कि ये रायपुर बॉटलिंग कंपनी है, सोलह ये देखिए सोलह अप्रैल 2019 को चंदा दिया इन्होंने एक हज़ार रुपये का, इन्होंने बॉन्ड खरीदा। तो जिसे भी इन्होंने चंदा दिया एक हज़ार रुपये का चंदा दिया, इसके अलावा इन्होंने किसी को चंदा नहीं दिया। वहीं इस लिस्ट में अगर आप देखेंगे तो एक बार लिस्ट करीब से मैं आपको दिखाता हूँ। अगर इस लिस्ट में देखेंगे आप, ये 2019 का डेटा है, अगर इस लिस्ट में देखेंगे तो एक हज़ार रुपये से लेकर वैसे एक करोड़ तक चंदा कोई बॉन्ड खरीद सकता था, लेकिन जिन्होंने एक लाख रुपये, अरे अमूमन इसमें जो संख्या है एक लाख रुपये और एक करोड़ रुपये, ये दो संख्याएं ऐसी हैं जो अमूमन लोगों ने इतना चंदा दिया है। अब बहुत सारी कंपनी ऐसी ने जब मल्टीपल बॉन्ड खरीदे हैं लगातार, देखिए जो कहा जा रहा है कि किसी ने 500 करोड़ दिया, किसी ने माफ़ कीजिए किसी ने 50 करोड़ दिया, किसी ने 100 करोड़ दिया, तो वो ये है कि उनने मल्टीपल 100 बॉन्ड 100 Electoral Bond खरीद लिए एक एक करोड़ के, तो सौ करोड़ हो गया। तो इसी तरीके से कई और भी ऐसी कंपनियां हैं जिसमें एक आईटीसी लिमिटेड का नाम है। आईटीसी लिमिटेड ने करीब करीब 2019 में 20 से 25 बॉन्ड खरीदे हैं इस लिस्ट के हिसाब से, और उस उस बॉन्ड में एक हज़ार के भी बहुत सारे Electoral Bond हैं। अब एक हज़ार चंदा किसे दिया गया, एक करोड़ चंदा किसे गया, दिया गया, ये इसमें फ़िलहाल नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन एक हज़ार रुपये का भी आईटीसी जैसी बहुत बड़ी कंपनी है आईटीसी लिमिटेड, उन्होंने भी एक हज़ार रुपये का चंदा दिया है। मैं आपको अभी लिस्ट में एक बार दिखाता हूँ आईटीसी ने कितने कितनी बार एक हज़ार रुपये दिए दिया। देखिए अमूमन जो इसमें संख्या दिखाई दे रही है वो एक लाख रुपये है। देखिए अब हम लोग मई 2019 का ये जो डेटा है ये अभी खुल चुका है। आईटीसी का डेटा थोड़ा सा नीचे है तो मुझे थोड़ा सा नीचे आना होगा, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि आईटीसी ने कितने Electoral Bond खरीदे, कितनी बार खरीदे। तो देखिए एक ही समय में कई बार लोगों ने खरीदे हैं। तो देखिए मैं आईटीसी पे अभी आ, शायद उनका जो डेटा है वो काफ़ी नीचे है। आ, ये देखिए आईटीसी पहुंच गया। तो देखिए आईटीसी ने आठ, ये देखिए ऊपर है, पहला है 8 मई 2019 आईटीसी लिमिटेड ने खरीदा एक हज़ार रुपये का बॉन्ड। उसके बाद उन्होंने एक लाख का खरीदा, फिर एक करोड़ का खरीदा, फिर एक लाख का खरीदा, फिर एक करोड़ का खरीदा। तो एक ही दिन, एक ही दिन का ही डेटा है, आठ मई को ही एक दिन में ही आईटीसी ने करीब करीब ये 25 से 30 जो electoral bond हैं ये खरीद लिए। उन्होंने उसमें मल्टीपल जो जो संख्या थी मल्टीपल थी, कोई बॉन्ड एक हज़ार रुपये का था, कोई एक लाख रुपये का था और कोई एक करोड़ था। तीन संख्याएं हैं इसमें, दस हज़ार है और एक लाख है और एक हज़ार है और एक करोड़ रुपए, मतलब चार, चार संख्याओं में उन्होंने खरीदा। तो इस तरीके से आईटीसी ने एक हज़ार रुपये के दस, सात या आठ बॉन्ड खरीद लिए, एक लाख रुपए के चार या पाँच खरीद लिए, एक करोड़ के उन्होंने बीस, दस बारह खरीद लिए। तो इस तरीके से एक ही दिन में आठ मई दो हज़ार उन्नीस को आईटीसी ने इतने लगातार बॉन्ड खरीदे। तो इसके अलावा और भी नाम हैं, लेकिन जो मैं संख्या आपको बता रहा हूँ कि अधिकांश लोगों ने, अधिकांश कंपनियों ने एक करोड़ रुपए सबसे ज़्यादा जो संख्या अब नज़र आ रही। पहले मैं जैसे आपको बता रहा था कि जो अप्रैल में, सॉरी, अप्रैल 2019 में जो संख्या थी वो एक लाख रुपए थी, अधिक, अधिकांश लोगों ने एक लाख रुपए खर्च किए थे, लेकिन अब लोगों ने एक करोड़ रुपया, अब अगर मई की बात करें, मई 2019 में जो डेटा नज़र आ रहा है इसमें एक करोड़ रुपए का लोगों ने, अधिकांश लोगों ने एक करोड़ रुपए का बॉन्ड खरीदा। तो इस प्रकार से जो सबसे कम रायपुर की जो कंपनी है, इस कंपनी को लेकर सबसे खास बात ये मुझे लगी कि इस कंपनी ने सिर्फ एक बॉन्ड खरीदा 2019 में और वो भी एक हज़ार रुपये का, और बाकी इन्होंने कोई पैसा खर्च नहीं किया या कोई डोनेट नहीं किया, सिर्फ एक ही बॉन्ड खरीदा इन्होंने एक हज़ार रुपये का। तो इस, इसमें मेरे को यही सबसे बड़ी खास बात लगी। और इसके अलावा लगातार हम इस खबर पर बने हुए हैं, जो भी अपडेट हमें नज़र आएगा इस लिस्ट में, जो भी हमें कुछ खास नज़र आता है तो हम आप तक पहुँचाएंगे उसे। देखते रहिए India.com.